इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि पाइलिट हेलिकॉप्टर को कैसे कंट्रोल करता है। उससे पहले बात करते हैं साइकलिक पिच की। देखो पिच होती है रोटर के ब्लेड के एंगल को बदलना। और साइकलिक पिच होती है हर बार घूमते वे रोटर के ब्लेड के एंगल को बदलना। अब आप पूछोगे यह बताओ कि हम रोटर ब्लेड के एंगल को बदले ही क्यों हम तो नहीं बदलेंगे जी अच्छा अगर आपने एक ऐसी मशीन के साथ जिसे कंट्रोल करना पहले ही बहुत मुश्किल है जरा सा भी मजाग किया तो आपक जादा हवा को नीचे फैक सकें और पीछे जाते हुई ब्लेड काम हवा फैकें इस तरह से अनबैलेंस फोर्स बनाकर हेलिकॉप्टर आगे बढ़ जाता है जब पाइलेट के हाग की स्टिक सेंटर में होती है तो हेलिकॉप्टर सीधा उपर उठ जाता है जैसे ही वो सबसे बैस्ट माना जाता है बस इसे लोहे की कपड़े पहना कर लुक अच्छा कर दिया सिरीज हुई खतम और अब टड़ा